एक बार क्या हुआ, एक गाव में एक व्यक्ति बड़ा बिमार था, क्योंकि उसे टी भी था, बिमारी जादा बढ़ने की वज़े से वो अपने गाव के ही वैद के घर पे पहुंचा, अब जैसी वो वैद के घर गया, उसको पता लगा कि वैद जी घर पे नहीं है, वो खेत म ना पेपर था, ना पेन, तो उन्होंने पास में ही रखी एक लाल इंट को उठाया, और उसके पास में कोईला पड़ा था, तो कोईले को उठाके और लाल इंट को उठाके, उस कोईले से लाल इंट पे कुछ लिखा, और उस व्यक्ति को देते हुए कहा कि ये ले ले लेना और इसे रोज पानी में गोल-गोल के पीना अब प्रोब्लम ये थी कि वो व्यक्ती अनपड था वो वैजी की बात को ठीक से समझ नहीं पाया लेकिन वो उस इट को लेके घर चला गया और तीन मिने बाद वापस लोटके वैजी के पास आया और कहता है कि वैजी आपके द्बारा दी गई दबाई से मैं आता तो ठीक हो चुकाँ अगर आप मुझे वो दबाई दुबारा दे दे दें तो शायद मैं पूरा ठीक हो जाओ तो वैजी ने का मैंने तुम्हें दिया तो था तो वो व्यक्ति क्या कहता है ध्यान से सुनिएगा वो व्यक्ति कहता है कि एटे तो हमारे घर पे बढ़ी है लेकिन उस एट पे जो आपने मंत्र फूप के दिया था अगर वो दे दें तुमेरा काम बन जाए तो वैद जी हैरान रहे गए उन्होंने पूरी बात पूछी तो पता लगा कि वो व्यक्ति पिछले तीन महीने से उस एट को पानी में गोल गोल के पी रहा है लेकिन फिर भी वैद जी ने उसको कुछ नहीं कहा सच्चाई बताई नहीं पता है क्यूं? क्यूंकि उसे उस इलाज में विश्वास था और वो ठीक हो रहा था वैद जीने फिर से एट ली और फिर से उस एट पे कोईले से दवाई लिखके उसे दे दी और वो बंदा पूरी तरह से ठीक हो गया अब आप लोग कहेंगे कि कैसे बच्चों वाली कहानी है? नहीं? लेकिन यहाँ पर समझने और सीखने लाइक बहुत सारी चीज़ है यहाँ सीखने लाइक बात यह है कि दवाई लेने के साथ साथ आपको इस चीज़ पे भी विश्वास होना चीए कि इस दवाई को लेने के बाद मैं पूरी तरह से स्वस्थ हो जाओंगा तभी आप उस प्रॉबलम से बाहर निकल पाओगे और यह सेम चीज़ आपकी जिंदगी में भी लागू होती है अगर आपको अपने आप पे और अपने आइडिया पे पूरा विश्वास है तो एक ना एक दिन आप सफल जरूर हो जाओगे बस अपना विश्वास दगबगाने मत दीजेगा